Gopalganj Wants University एक मुहिम जो Twitter से शुरू हुआ और अब इसकी लड़ाई जमीन पर लड़ने की पूरी तैयारी हो चुकी है। Gopalganj Wants University सुनकर ही आप इतना तो समझ ही गए होंगे कि इसके जरिए गोपालगंज के लोग या गोपालगंज के युवा एक विश्वविद्यालय की मांग कर रहे हैं। बिहार में विश्वविद्यालयों की क्या हाल है यह अभी किसी से छिपी नहीं है। कभी राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर की जयंती पर begusarai wants university Trend कर जाता है तो कभी गोपालगंज के युवा विश्वविद्यालय की मांग को लेकर आंदोलन के लिए बाध्य होते हैं। अब Gopalganj wants university social media से निकलकर सड़क पर आ चुका है और अब यह लड़ाई काफी आगे तक जाने वाली है। नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं जनता जंक्शन। गोपालगंज जिला के छात्रों के पास उच्च शिक्षा के लिए क्या संसाधन है, यह सवाल आपसे है, हमसे है और सरकार में बैठे उन सभी नेताओं से है जो हर बात पर सरकार ने क्या किया उसका ढिढोरा पीटते रहते हैं। आज भी गोपालगंज का अगर कोई छात्र अच्छी शिक्षा चाहता है तो उसे घर से सैकड़ों किलोमीटर दूर जाने के लिए मजबूर होना पड़ता है। उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए जेपी यूनिवर्सिटी उधर के छात्रों को दिखा दिया जाता है, लेकिन सरकार में बैठे वो तमाम मंत्री यह सब जानते हैं कि जेपी यूनिवर्सिटी में छात्रों का भविष्य क्या है और क्या रहेगा। इसके अलावा जो छात्र आर्थिक रूप से ठीक रहते हैं वे तो नोएडा, दिल्ली और अन्य क्षेत्रों में निकल जाते हैं, लेकिन जो आर्थिक रूप से कमजोर होते हैं उनकी सूद लेने वाला भी कोई नहीं है। वैसे भी जो छात्र आर्थिक रूप से कमजोर होता है वह गोपालगंज से निकलकर बिहार के दूसरे हिस्से में भी रहकर पढ़ाई नहीं कर सकता, क्योंकि यह उसकी मजबूरी होती है। अब आते हैं असली मुद्दे पर। मांग यही है कि गोपालगंज में विश्वविद्यालय की स्थापना की जाए, लेकिन क्या विश्वविद्यालय की स्थापना करना इतना आसान है? क्या केवल सोशल मीडिया पर मुहिम चला देने भर से सरकार वहां विश्वविद्यालय बना देगी? शायद कभी भी नहीं। अब गोपालगंज के युवा इस बात को समझ भी चुके हैं और अब उन्होंने इस लड़ाई को लड़ने की तैयारी भी शुरू कर दी है। अब सोशल मीडिया वाला लड़ाई नहीं बल्कि सड़क पर उतर कर लड़ाई। एक नाम जो Gopalganj Wants University मुहिम को लेकर सड़क पर आया है वो है विपुल चौबे का। हो सकता है विपुल चौबे का इसका पीछे कोई अपना महत्वाकांक्षा हो, लेकिन यूनिवर्सिटी सबके लिए जरूरी है। अगर गोपालगंज में विश्वविद्यालय बनता है तो यह वहां के हर एक युवा और खासकर आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग से आने वाले तमाम छात्रों के लिए एक संजीवनी की तरह होगा। ना जाने हर साल कितने छात्रों को केवल आर्थिक रूप से कमजोर होने के कारण अपनी उच्च शिक्षा को रोकना पड़ता है। लेकिन अगर गोपालगंज में विश्वविद्यालय बनता है तो आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए यह एक सुखद सपना के सच होने जैसा होगा। विपुल चौबे के नेतृत्व में युवा वहां के तमाम प्रतिनिधियों से मुलाकात कर रहे हैं और गोपालगंज में विश्वविद्यालय के लिए समर्थन मांग रहे हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि हम विपुल चौबे का प्रचार कर रहे हैं, लेकिन अगर कोई छात्रों की समस्याओं को लेकर सड़क पर उतरता है तो हमारा कर्तव्य बनता है कि हमसे जितना हो सके हम अपनी तरफ से उतना समर्थन दिखा सके।
अब गोपालगंज में विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए चरणबद्ध तरीके से आंदोलन करने की योजना बनाई गई है। Gopalganj Wants University की मांग के साथ एक पोस्टर जगह जगह लोगों को बांटा जा रहा है, जिसमें लिखा है कि गोपालगंज की कुल आबादी लगभग 23 लाख है, लेकिन इसके बावजूद कोई विश्वविद्यालय नहीं है। वहां प्राथमिक विद्यालय से लेकर डिग्री कॉलेज तक की संख्या का जिक्र भी किया गया है। नीचे लिखा गया है कि हम बिहार सरकार से मांग करते हैं कि गोपालगंज में विश्वविद्यालय की स्थापना की जाए। इसके आगे लिखा है कि हम विश्वविद्यालय स्थापना के लिए चरणबद्ध तरीके से आंदोलन की शुरुआत कर चुके हैं। आंदोलन को लेकर युवाओं की एक टीम सक्रिय भी हो चुकी है। अब गोपालगंज में विश्वविद्यालय की स्थापना के लिए युवा स्थानीय जनप्रतिनिधियों से समर्थन मांग रहे हैं, लेकिन सवाल वही है कि स्थानीय जनप्रतिनिधियों के समर्थन से क्या यह आवाज सरकार तक जाएगी? क्या सरकार इनकी मांग को लेकर कोई तत्परता दिखाएगी? आजादी के इतने वर्ष बीत जाने के बावजूद अगर यह सुनने में आता है कि किसी छात्र को उच्च शिक्षा के लिए घर से सैकड़ों किलोमीटर दूर किसी दूसरे शहर में या फिर दूसरे राज्य में जाना पड़ता है, तो यह सरकार के लिए शर्मनाक होना चाहिए। हमें नहीं पता कि इनकी मांग कितनी आगे तक जाएगी और सरकार कितनी जल्दी इनकी मांगों को मान लेगी, लेकिन युवाओं के इस आंदोलन में हमारे तरफ से जितना हो सकता है हम उतना जरूर करेंगे। बाकी जाते जाते सरकार से यह गुजारिश रहेगी कि युवाओं के इस मांग पर भी एक नजर फेर ले। अगर सरकार को लगे कि हाँ उच्च शिक्षा के लिए विश्वविद्यालयों की जरूरत पड़ती है, तो युवाओं के इस मांग पर भी कुछ विचार किया जाए। बाकी अब आंदोलन हो रहा है तो हमें उम्मीद है कि यह लक्ष्य प्राप्ति के बाद ही रुकेगा। आपसे खास तौर पर अपील रहेगा कि वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कीजिए, Youtube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े हैं पीयूष चौरसिया और मैं मोहित कुमार सिंह। धन्यवाद।